Hello students, welcome to AffairsCloud. My name is Vikas Rana. Students, हम best of the best current affairs provide करते हैं। आप हमारी एप्लीकेशंस कैरियर क्लाउड को जाके चेक कर सकते हैं, जहां पर आप इजीली आपको वेरियस कोर्सेज देखने को मिलेंगे, क्विजेज अटेम्प्ट करने को मिलेंगी, पीडीएफ्स मिलेंगी, जो कि आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली हैं। हमारा जो सेशन है, हमारा जो कोर्सेज है, ये क्यों टॉप नॉच रहते हैं? क्योंकि जो हमारी एप्लीकेशंस हैं, हम यहाँ को वेराइटी ऑफ क्वेश्चंस प्रोवाइड करते हैं, वेराइटी ऑफ नोट्स प्रोवाइड करते हैं, जहाँ पर आपको कंटेंट मिलेगा both Hindi as well as English में। आपको क्या करना है, हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है गूगल ऐप स्टोर से, जो कि आप इजीली कैरियर्स क्लाउड के नाम से सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं। And once you have downloaded, आपको लॉगिन करना पड़ेगा with your Gmail ID. And login करने के बाद आपको हमारी जो भी कोर्सेज हैं वो यहाँ पर आपको सारे देखने को मिलेंगे। जो भी आपको क्विज अटेम्प्ट करनी है वो देखने को मिलेगी, आपको ई बुक्स मिलेंगी, यहाँ पर पाथ मिलेंगे आपको। एंड जैसे मैंने आपको बताया, हम डेली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे और मंथली बेसिस पे करंट अफेयर्स अपलोड करते हैं, both in Hindi as well as English language. यहां पर आप देखेंगे जो डेली बेसिस पे आपको नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे, फिर आप यूट्यूब पे वीडियो देख सकते हैं, उसके बाद आप आके इस एप्लीकेशन पे क्विज अटेम्प्ट कर सकते हैं डेली बेसिस पे, जो कि बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाले है। सिमिलरली वीकली बेसिस पे भी आप ये करेंगे, जो करंट अफेयर्स हैं उसकी आपको पीडीएफ मिलेगी एंड आप क्विज अटेम्प्ट कर सकते हैं वीकली बेसिस पे भी, जो कि आपकी प्रिपरेशन को एक स्टेप आगे लेके जाएगा। एंड फिर ऐसे ही जो मंथली बेसिस पे आपको हंड्रेड क्वेश्चंस की इंपॉर्टेंट पीडीएफ मिलेगी, वो आप रिविजन के लिए एक बहुत अच्छा सोर्स रहेगा आप सभी स्टूडेंट्स के लिए जो गवर्नमेंट एग्जाम एस्पिरेंट्स हैं। इसी के साथ साथ आप देखेंगे हम बैंकिंग और इकोनॉमी के करंट अफेयर्स प्रोवाइड करते हैं आपको, हम state wise current affairs provide करते हैं, चाहे वो उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, त्रिपुरा, तेलंगाना, कोई भी स्टेट हो। नॉट जस्ट दिस फ्रेंड्स, इसी के साथ साथ देखेंगे हम आपको टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स भी प्रोवाइड करते हैं और ये टॉपिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। टॉपिक्स देखें तो जैसे important days, national affairs, international affairs, sports, defence, science and technology, apps and web portals, name the topic और आपको उस टॉपिक के यहाँ पे करंट अफेयर्स देखने को मिलेंगे। जो भी गवर्नमेंट स्कीम्स लॉन्च की जाती हैं, जो भी एमओयू साइंस किए जाते हैं, जो भी इंडेक्सेस एंड रिपोर्ट्स आती हैं, वो सारी हमारे द्वारा कवर की जाती हैं, ताकि स्टूडेंट को one of the best experience मिल सके करंट अफेयर्स का और उनको इधर उधर ढूंढना ना पड़े कॉन्टेंट, जहां पर हम आपको सारा कॉन्टेंट एक ही जगह पे प्रोवाइड। हेलो एवरीवन, तो आज की वीडियो में हम 26 मई के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स डिस्कस करेंगे। काफ़ी हेल्पफुल लेक्चर रहेगा, एंड तक ज़रूर देखिएगा, नोट्स ज़रूर बनाना, काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा आज। चलिए स्टार्ट करें। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं किस मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया उड़ान 5.1 डिजाइंड फॉर हेलीकॉप्टर रूट्स।
रूट्स नहीं, रूट्स के लिए, हेलीकॉप्टर के लिए, हेलीकॉप्टर में लोग ट्रेवल कर सकें, दो जगह के बीच में कनेक्टिविटी को इम्प्रूव किया जा सके। देखो प्लेन्स हो जाते हैं कि अगर आपको थोड़ा ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करना है तो planes are one of the best solution, but अगर आप ये देखिए अगर आपको छोटा डिस्टेंस ट्रेवल करना है, आप या तो कार से जाएंगे या टू व्हीलर से जाएंगे, लेकिन अगर मानो उन दोनों लोकेशन के बीच में भी जो ट्रैफिक है वो बहुत ज़्यादा है, तो हेलीकॉप्टर एक ऐसा रूट बन जाता है, हेलीकॉप्टर एक ऐसा मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट बन जाता है जो कि आपको छोटा डिस्टेंस बहुत ईजीली कवर करने में हेल्पफुल रहेगा, राइट। वैष्णो देवी जब आप जाते हैं तो एक तो आप पैदल जा सकते हैं, वरना अब हेलीकॉप्टर सर्विस भी स्टार्ट हो गई है। ये क्या है, एक तो टाइम बचाता है और दूसरा आपको इजीली एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में ये हेल्प करता है। और हम जानते हैं उड़ान स्कीम 2016 में लॉन्च की गई थी। उड़ान स्कीम थी क्या? उड़े देश का आम नागरिक। दैट मीन्स कि दो जगह के बीच में कनेक्टिविटी को इजी करने के लिए 2016 अक्टूबर में मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के द्वारा ये स्कीम लॉन्च की गई थी, करेक्ट। तो ये उड़ान 5.1 भी जो हेलीकॉप्टर के रूट्स के लिए, ये भी किसने, मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन ने ही लॉन्च करी है, ठीक है। इससे क्या है, जो टाइम वो रिड्यूस हो जाएगा दो जगह के बीच में, ठीक है। लोग ज्यादा, जैसे हम ट्रेवल करते हैं, टाइम की बहुत ज्यादा बचत होगी, क्योंकि जो ट्रैफिक है वो आप देखेंगे बहुत ज्यादा बढ़ चुका है और आने वाले टाइम में आप देखेंगे जो ट्रैफिक है वो और ज्यादा बढ़ जाएगा, करेक्ट। तो उड़े देश का आम नागरिक 5.1 ये किस लिए है? ये हेलीकॉप्टर रूट्स के लिए लॉन्च किया गया है। किसके द्वारा? मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के द्वारा, करेक्ट। नेक्स्ट, अगर हम इसी की बात करें उड़ान 5.1, ये फोकस दो इमर्जिंग फिनोमेना पे बात करता है। एक तो democratisation of air travel with a focus on last mile connectivity, कि एक जगह से दूसरी जगह पर डायरेक्टली हम पहुंच सके, लास्ट माइल तक कनेक्टिविटी हो सके, पहली। दूसरी, increasing demand for helicopters in aiding tourism. हम जानते हैं ट्रैफिक बहुत ज्यादा हो गया है और उन टूरिस्ट को, कुछ लोग हैं जो कि ज़्यादा ट्रैवल करना पसंद नहीं करते, उनको चाहिए कि वो एक जगह से दूसरी जगह जल्दी टाइम पे पहुंच जाए, तो उनके लिए लॉन्च किया गया, करेक्ट। पहले क्या होता था, ये रूट प्रोवाइड करता था इधर द ओरिजिन और the destination is in the priority area, ठीक है। अब क्या, सॉरी, अब क्या है कि दोनों आप या फिर आपका जो जहां से आप जा रहे हैं ए से, मतलब आपको ए से बी जाना है, तो ए या फिर बी दोनों में से कोई भी अगर प्रायोरिटी एरिया में आता है तो वहां पर ये स्कीम लॉन्च की जाएगी। पहले क्या होता था कि दोनों पॉइंट्स को ए और बी दोनों पॉइंट्स को प्रायोरिटी एरिया में होना कंपलसरी होता था, और अब क्या है, चाहे ए हो चाहे बी, किसी भी प्रायोरिटी एरिया में आता हो तो यहां पर आपको ये कनेक्टिविटी प्रोवाइड कराने की बात की गई है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं।
नेक्स्ट आ जाता है इंटरनेशनल अफेयर्स। इंटरनेशनल अफेयर्स में बात करेंगे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने जापान, पेपुआ न्यू गिनिया और ऑस्ट्रेलिया विजिट किया बिटवीन 19 टू 24 ऑफ मई। काफ़ी इंपॉर्टेंट विजिट रहेगी, काफ़ी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर देख लेते हैं कि अभी जो जी सेवन की मीटिंग होनी है उसके लिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को, या फिर हम बोलें उसको जी सेवनटीन, जी सेवन की मीटिंग के लिए इंडिया को यहाँ पर एज अ गेस्ट अपॉइंट किया गया था, एज अ गेस्ट अपॉइंट किया गया था। ठीक है, ये गेस्ट किस लिए अपॉइंट किया गया था? ताकि इंडिया पार्टिसिपेट कर सके जी सेवन समिट में एज अ गेस्ट कंट्री के तौर पे। तो क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि वो गेस्ट कंट्री कौन सी थी जिसको जी सेवन ने इनवाइट किया था, वो रहेगी इंडिया। करेक्ट, पहली चीज। दूसरी चीज यहां पर आप देखेंगे, पहले तो ये देख लेते हैं गेस्ट कंट्री बनी जी सेवेंटी, जी सेवन समिट की इंडिया। सेकंड पे आते हैं, अभी एक 42 इंच का ब्रॉन्ज स्टैचू ऑफ महात्मा गांधी को अभी अनवेल किया गया हिरोशिमा जापान में पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा। काफी इंपॉर्टेंट बन जाता है, क्वेश्चन पूछा जाएगा कि कहां पर अभी महात्मा गांधी का एक ब्रॉन्ज स्टैचू अनवेल किया गया था, तो हिरोशिमा जापान में 20 मई को ये 42 इंच का ब्रॉन्ज स्टैचू रहेगा। करेक्ट। फिर आ जाते हैं जेम्स मरापे। ये क्या है? ये प्राइम मिनिस्टर हैं पेपुआ न्यू गिनिया के। इन्होंने के द्वारा ही यहाँ पर और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा मिलके एक translation of the Tamil classic Thirukkural इसको लॉन्च किया गया in the Tok Pisin language में, ताकि इंडियन कल्चर को प्रमोट किया जा सके in the south western Pacific nations. Correct. तो ये कुछ चीजें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। ये वो है इवेंट्स हैं या फिर ये जो वो इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो कि अभी prime minister Narendra Modi visit पे थे इन तीन कंट्रीज में। तो यहाँ पे अलग-अलग जगह पर इवन एक और चीज याद रखेंगे, इंटरेस्टिंग चीज, कल ही परसों ये न्यूज आई है, ऑस्ट्रेलिया की कुछ दो यूनिवर्सिटीज ऐसी हैं जहां पर उन्होंने इंडिया के कुछ छह स्टेट्स के स्टूडेंट्स को बैन कर दिया है, जैसे हरियाणा, यूपी, उत्तराखंड, पंजाब। ये वो कुछ ऐसी स्टेट्स हैं जहां पर आप देखेंगे कि यहाँ के स्टूडेंट्स जो बाहर ऑस्ट्रेलिया की यूनिवर्सिटी में जाते थे उनको वहाँ पे एडमिशन लेने से, उनको वीज़ा प्रोवाइड कराने से मना कर दिया है दो यूनिवर्सिटी ने। और उन्होंने रीज़न क्या दिया है कि यहाँ के स्टूडेंट्स वीज़ा के तौर पे स्टडी वीज़ा पे आते हैं और यहाँ पे फिर वो जॉब करते हैं, विच इज़ नॉट एक्सेप्टेबल. अगर वो स्टडी वीज़ा पे आए हैं तो उनको आगे अपनी स्टडी कंटिन्यू करनी चाहिए। करेक्ट। एंड काफ़ी अदर रीजंस है, वो आप एक पॉलिटिक्स भी हो सकती है ये, बट स्टिल आपको पता होना चाहिए। अभी लेटेस्ट में ये न्यूज़ आई है कि दो ऑस्ट्रेलिया की यूनिवर्सिटीज़ को के द्वारा इंडिया की छह स्टेट्स के स्टूडेंट्स को बैन कर दिया गया है।
चलिए नेक्स्ट आ जाता है। इससे पहले एक और यह न्यूज याद रखेंगे, वो है सीबीडीटी। सीबीडीटी ने एक्सटेंड कर दिया है due date for the re registration and approval by charitable regional trust till September 30 2023। देखो क्या होता है कि जब आपको टैक्स पे करते हैं ना, जो बिग बिजनेसमैन होंगे वो टैक्स पे करते हैं थ्रू एनजीओज को, वो डोनेशन कर देते हैं या फिर वो पेंटिंग्स को बाय करते हैं। अगर आपने सुना हो जो पेंटिंग्स होती हैं वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली होती हैं, मिलियंस ऑफ डॉलर्स की भी आपको देखेंगे पेंटिंग्स बिकती हैं। रीज़न क्या है उनका, वो पेंटिंग्स को जो ये बड़े बिजनेसमैन बाय करते हैं उनको एज अ टैक्स के तौर पे, टैक्स डिडक्शन के तौर पे यूज किया जाता है। इवन अगर आप भी अपना किसी एनजीओ को डोनेट करते हैं ऑन रेगुलर बेसिस और आपके पास उनकी सारी स्लिप्स हैं, उनके पास, आ, आपके पास उनकी सारी जो भी आपने पेमेंट करी या फिर उनके द्वारा जो भी आपको सर्टिफिकेट्स प्रोवाइड किए गए, अगर आपके पास वो सारी चीज़ें हैं तो आप इससे टैक्स भी क्लेम कर सकते हैं। करेक्ट, आप यहाँ पर टैक्स भी क्लेम कर सकते हैं। तो इन्हीं चीज टैक्स को क्लेम करने के लिए आप देखेंगे जो चैरिटेबल ट्रस्ट हो गए, रीजनल ट्रस्ट हो गए, उनके साथ अप्रूवल लिया और उसकी डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है यहाँ पे 30 सितंबर 2023 तक। पहले ये नवंबर 25 2022 थी और अब इसको एक्सटेंड करके 30 सितंबर 2023 तक कर दिया गया है। करेक्ट, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट आ जाता है what is the name of India super computer that was ranked 75th in the top 500 global super computing list. World के top 500 global super computing list के हिसाब से इंडिया का वो कौन सा सुपर कंप्यूटर है जिसकी सेवेंटी फिफ्थ रैंक रही, वो है ऐरावत। ऐरावत आपका सेवेंटी फिफ्थ पोजीशन पे आता है in terms of top five global, top 500 global super computing list. और ये जो top 500 super computing list है ये सिक्सटी फर्स्ट एडिशन था इस रिपोर्ट का, इस लिस्ट का, और यहां पर ऐरावत की सेवेंटी फाइव फिफ्थ पोजीशन रही। करेक्ट, याद रखेंगे। अगर ऐरावत की बात करूं, इसको बना, इस इंस्टॉल किसके द्वारा किया गया, सीडीएसी के द्वारा, जो कि है centre for development of advance computing. ये कहां पर है, पुणे महाराष्ट्र में है, और इनको national programme on artificial intelligence के द्वारा लॉन्च किया गया था। इस प्रोग्राम के अंडर सीडीएसी ने इसको इंस्टॉल किया है आपका ऐरावत को। करेक्ट, इंपॉर्टेंट है, मार्क करके चलेंगे। इवन अगर आप देखेंगे आने वाले टाइम में, हम जानते थे सुपर कंप्यूटर्स बहुत ज़्यादा एडवांस होते हैं, पावरफुल होते हैं, इनकी जो कंप्यूटिंग पावर होती है बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती है, राइट। आप देखेंगे हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लॉन्च किया जा चुका है और अब ये एरा स्टार्ट हो गया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का। डाटा सेंटर की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी आने वाले टाइम में। आप देखेंगे जो ये सुपर कंप्यूटर्स हैं ये बहुत ज़्यादा यूज़ में आ जाएंगे, क्योंकि ये इस सारे डाटा को कंप्यूट करके आप देखेंगे काफ़ी सारे अलग-अलग यहाँ पे जो कंप्यूटेशंस है वो की जाएंगी, अलग-अलग यहाँ पे रिसर्च की जाएंगी with the help of these super computers. Correct, तो ऐरावत वो सुपर कंप्यूटर का नाम है, याद रखेंगे।
मूविंग ऑन, यहाँ पे देख सकते हैं एआई सुपर कंप्यूटर ऐरावत सेवेंटी फिफ्थ रहा इसकी rank globally in the sixty first edition of the top 500 global super computing list, जो कि इंटरनेशनल सुपर कंप्यूटिंग कॉन्फ्रेंस के द्वारा रिलीज किया गया जर्मनी में। ठीक, अब जर्मनी की बात करें तो जर्मनी की भी न्यूज याद रखेंगे। Yesterday Germany officially entered into a recession. Germany ने ऑफिशियली ये एंटर कर चुके हैं रिसेशन में, राइट। दूसरी चीज यूएसए, यूएसए भी 1 जून तक, फर्स्ट जून को डिफॉल्ट कर जाएगा ऑन देयर डेप्ट, जो उन्होंने लोन ले रखा है, कर्ज है, अगर वो 1 जून तक जो डेट सीलिंग है उसके ऊपर कोई भी अगर इंप्रूवमेंट नहीं होती है, कोई भी एडवांसमेंट नहीं होती है, तो वो अपने लोन पर, अपने डेप्ट पर डिफॉल्ट कर जाएंगे। डेप्ट सीलिंग की कुछ ना कुछ तो वहां पर आप देखेंगे आने वाले टाइम में कुछ ना कुछ तो लॉ पास होगा, करेक्ट। अगर यूएस डिफॉल्ट कर जाता है तो वो इमीडिएटली आप देखेंगे वो रिसेशन में आ जाएंगे and there is a high chance, बहुत ज़्यादा 99% प्रोबेबिलिटी है कि अगर यूएसए डिफॉल्ट करता है और अगर यूएसए रिसेशन में आता है तो there will be millions of job losses and इसका इंपैक्ट सिर्फ यूएसए तक नहीं रहेगा, आप इसका वेव देखेंगे पूरी दुनिया में इसका वेव जाएगी और बहुत सारी कंट्रीज ऐसी हैं जो इससे इंपैक्ट होगी। इवन इंडिया में भी आप देखेंगे यहाँ पे काफ़ी इंपैक्ट देखने को मिलेगा। वन ऑफ द मेजर जो इंपैक्ट होगा वो क्या होगा आपके ट्रेड पर। अगर डिफॉल्ट करता है यूएसए तो कहीं ना कहीं इनको अपनी करेंसी की डिवैल्यू करनी पड़ेगी। अगर करेंसी डिवैल्यू करते हैं तो हमारे इंपोर्ट पे काफ़ी इम्पैक्ट पड़ेगा। अभी अगर हम कोई चीज़ इंपोर्ट करते हैं तो एक डॉलर मान लो अगर 82 रुपीज़ का पड़ रहा है हमें, तो वहीं पे अगर मान लो कल को यूएसए के डॉलर डेप्रिशिएट कर जाता है, इनकी वैल्यू डेप्रिशिएट कर जाती है, वो 82 से मान लो रह जाती है सिर्फ 70। तो जो पहले हमें एक डॉलर के लिए अगर हम एक डॉलर का सामान बाहर भेजते थे 82 रुपीज़ मिलते थे, वहीं पे अगर अब हम एक डॉलर का सामान एक्सपोर्ट करेंगे तो वहीं पे वो हमें सिर्फ 70 रुपये मिलेंगे उससे, ठीक है। तो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट पे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा, जिसकी वजह से नॉट जस्ट इंडिया, और क्योंकि अगर जॉब जाएंगे, आप ये देखिए ना, जो बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं, जो बड़े-बड़े एम्प्लॉयर्स हैं, वो अगर जॉब कट करेंगे, जो कि अभी ऑलरेडी भी कर रहे हैं, तो उसका इम्पैक्ट सिर्फ यूएसए में थोड़ी होगा, ऑल अराउंड द वर्ल्ड देखने को मिलेगा। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट है सिटियों को, जो हमारी वर्ल्ड की सिटीज है, they should be made climate ready for solving the climate crisis. This report was released by which organisation? अभी देखो एक डाटा रिलीज किया गया है वर्ल्ड बैंक के द्वारा, जिसमें उन्होंने बताया, एक डाटा भी कह सकते हैं और इसको सजेशन भी कह सकते हैं कि जो सिटीज है ना, हमें सिटीज को ऐसा बनाना चाहिए कि वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को फॉलो करें। जो वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर होना वो ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए, मतलब वो रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी पे वर्क करना चाहिए।
पॉल्यूशन ना के बराबर होना चाहिए, कार्बन न्यूट्रल होने चाहिए, ठीक है। और सिर्फ पॉल्यूशन, एयर एयर पॉल्यूशन का नहीं, हमें हर चीज़ का वहां पर ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे for example plastic, plastic minimum to minimum use होना चाहिए, ठीक, सस्टेनेबल इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए। फिर आप देखेंगे इवन ये सिर्फ ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ सरकार ने बना दिया और फॉलो हो रहा है, आप जो जो लोग हैं वहाँ पे जो रहते हैं, जो कम्युनिटी है, उनको भी ये चीज़ें समझना पड़ेगा कि आने वाले टाइम में जो क्लाइमेट का इतना बड़ा इम्पैक्ट हो रहा है, क्लाइमेट क्राइसिस आ रही है, उसको अगर हमें नेगेट करना है, उसको हमें कहीं ना कहीं तक अगर रिड्यूस करना है और फ्यूचर जनरेशन को हमें सेफ रखना है, तो हमें जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट प्रैक्टिसेस है ना, उनको फॉलो करना ही पड़ेगा। इवन इसका एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है पाकिस्तान में, last year almost one third of the Pakistan पानी के अंदर था। पहले वहां पे सूखा पड़ा था, ड्रॉट, और फिर सूखे के बाद एकदम वहां पर इतनी ज्यादा बारिश हो गई कि बाढ़ आ गई। यूके की लेक सूख गई थी, चाइना की लार्जेस्ट रिवर यांगस्टे रिवर वो ड्राई अप हो गई थी, ठीक है। और ये क्या दर्शाता है कि कहीं ना कहीं क्लाइमेट चेंज हो रहा है और उसका काफी इंपैक्ट पड़ रहा है, राइट। और उस क्लाइमेट चेंज के इंपैक्ट को रोकने के लिए हमें ये सब करना पड़ेगा, राइट। फिर हम देखेंगे जो सिटीज हैं लोअर इनकम कंट्रीज की, they account for only 14% of the global urban carbon dioxide emissions, correct. और जैसे जैसे आप देखते हैं बट सिटीज डेवलप होती जाती है, जैसे जैसे कंट्रीज डेवलप होती जाती हैं, तो जो उनकी एनर्जी की डिमांड है ना वो भी बढ़ती रहती है। और अगर एनर्जी की डिमांड बढ़ेगी तो डेफिनेटली उस एनर्जी की डिमांड को कैटर करने के लिए हमें प्रॉपर एनर्जी चाहिएगी, और अगर वो प्रॉपर एनर्जी आपकी रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी से नहीं आ रही है तो definitely country non renewable sources of energy पे शिफ्ट करती है। इसीलिए हम चाहते हैं कि सिटीज ऐसी डेवलप की जाएं कि वो एक तो limited amount of, limited in a sense, proper तरीके से, प्रॉपर गाइडलाइंस के साथ प्रॉपर तरीके से वहां पर एनर्जी का यूटिलाइज हो। क्योंकि हम देखेंगे आजकल जो माइग्रेशन हो रहा है ना वो आपके अर्बन एरिया से, रूरल एरिया से अर्बन एरियाज में हो रहा है, करेक्ट। और आने वाले टाइम में जो अर्बन पॉपुलेशन है ना वो एक्सपेक्टेड है will grow to 2.5 billion population by 2050, correct. आप इंडिया का भी एग्जाम्पल लेके देख सकते हैं। इंडिया में जो मोस्ट माइग्रेशन हो रहा है वो कहाँ पर होता है, जो मेन मेन सिटीज है जैसे बैंगलोर, हैदराबाद, मुंबई हो गया, ठीक है, फिर दिल्ली एनसीआर में आपका गुड़गांव आ जाता है। तो ये कुछ ऐसी 4-5 सिटीज हैं जहां पर आप देखेंगे मैक्सिमम जो आईटी हब है और जो माइग्रेशन होता है, क्योंकि जॉब अपॉर्चुनिटीज इधर अवेलेबल है, तो जो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जॉब अपॉर्चुनिटी के लिए जाते हैं, जो यंगस्टर ढूंढते हैं, वो इन सिटीज़ में माइग्रेट करते हैं। और इन सिटीज़ को भी अगर हम क्लाइमेट फ्रेंडली बना दें, इन सिटीज़ को हम यहाँ पे ऐसे रूल लाएं कि ये क्लाइमेट फ्रेंडली हो सके। इस रूल का एक एग्जाम्पल और आप देख सकते हैं कि अभी जो डीजल है, डीजल को बैन करने की बात की गई बाय 2027। ये अप्रूव नहीं हुआ है, ये प्रपोजल दिया था गवर्नमेंट के द्वारा ताकि 2027 तक डीजल कार्स को बैन किया जा सके, कहां पर? उन सिटीज में जिनकी पॉपुलेशन 10 लाख प्लस है। 10 लाख प्लस पॉपुलेशन वाले एरियाज में डीजल को बैन करने की बात की गई। रीजन क्या है? क्योंकि सिटीज में ये होगा, और रीजन क्या है? क्लाइमेट के लिए वर्क करना, क्लाइमेट की तरफ वर्क करना, ताकि कम से कम पॉल्यूशन क्रिएट किया जा सके। और इंडिया का टारगेट तो आप जानती हैं 2070 का क्या है, कार्बन न्यूट्रल बनने का। ठीक है, तो वर्ल्ड बैंक के द्वारा ये रिपोर्ट रिलीज की गई थी, रिपोर्ट भी याद रखेंगे, thriving making cities green, resilient and inclusive in a changing climate. Next, किस ऑर्गेनाइजेशन ने for a global green house gas tracker, याद रखेंगे विच ऑर्गेनाइजेशन लॉन्च्ड या फिर approved a global green house tracker. जैसे अभी हमने बात किया, हम सिटीज की बात कर रहे थे, राइट? सिटीज को हमें और ज्यादा ग्रीन बनाना है, सिटीज को हमें एनवायरमेंट फ्रेंडली बनाना है, तो हम इसको ट्रेस कैसे करेंगे कि कार्बन डाइऑक्साइड आपका मोन, कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, आपका नाइट्रोजन डाइऑक्साइड हो गया, तो ये सारी हम मॉनिटर कैसे करेंगे कि ये जो आपकी ग्रीन हाउस गैसेज हैं वो कहाँ से ज़्यादा आपकी निकल रही हैं, कहाँ से उनका ज़्यादा जो है रिसोर्स है वो, या फिर कहाँ से ज़्यादा उनका एटमॉस्फेयर में वो जा रही हैं और वो इम्पैक्ट कर रही हैं। तो उसके लिए एक global green house tracker launch किया गया जाएगा। ठीक है, उससे क्या होगा कि जैसे आपका कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, जो ग्रीन हाउस गैसेस की मैं बात कर रहा हूँ, ग्रीन हाउस गैसेस में आ जाती है आपकी carbon dioxide, carbon monoxide, nitrous oxide, फिर मीथेन भी आ जाती है इसमें। ठीक है, तो इन चीज़ों को मॉनिटर करने की यहाँ पे बात की गई, करेक्ट। और इन मॉनिटर के बेसिस पे कि हम इनको कैसे और ज़्यादा रिड्यूस कर सकते हैं। एक छोटा सा एग्जांपल, जैसे फैक्ट्रीज हैं, फैक्ट्रीज में आपके हम जानते हैं जो प्रोडक्शन होती है उससे कहीं ना कहीं वेस्ट मटेरियल निकलता है और एनर्जी यूज होगी, तो डेफिनेटली जो पॉल्यूशन है वो रिलीज होगा एटमॉस्फेयर में। तो उस पॉल्यूशन को हम क्या, हम चिमनी के थ्रू ही कैप्चर कर सकते हैं? क्या हम उस पॉल्यूशन को एटमॉस्फेयर में जाने से पहले ही जो उसमें हार्मफुल गैसेज हैं जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड, इनको क्यों ना हम वहीं पे कैप्चर की जा सके और उस मटेरियल को कैप्चर करके कहीं और यूज किया जा सके, राइट। तो इसीलिए ये एक किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा अभी एक global green house gas tracker को लॉन्च किया गया, ताकि जो हमारा आने वाले टाइम में हम देख रहे हैं टेम्परेचर बढ़ रहा है, इंडिया में सोलर फ्लेयर्स की वजह से आपने देखा टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया था, तो ऐसे टाइम पे जो टेम्परेचर बढ़ रहा है उन एरियाज में टेम्परेचर को रिड्यूस किया जा सके। और जो हमारा United Nation framework convention on climate change है, जो पेरिस एग्रीमेंट है, उसके हिसाब से हम आगे बढ़ सकें, उसको फॉलो कर सकें और एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट कर लिया जा सके, इसीलिए ये लॉन्च किया गया। तो किसके द्वारा? डब्ल्यू एम ओ के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था, वर्ल्ड मीटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ये new green house gas watch को लॉन्च किया गया है। ठीक, इवन आप देखेंगे हर घर में जो फ्रिज होता है, रेफ्रिजरेटर होता है, वो भी आपका सी एफ सी को रिलीज करता है, ठीक है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स को रिलीज करता है, जो कि आपकी एक ग्रीन हाउस गैस होती है, राइट। चलिए नेक्स्ट, अच्छा यूवी ले रही है, ये भी याद रखेंगे, जो आपका सीएफसी होती है ना, ये ग्रीन हाउस गैसेस होती हैं, ये ओजोन को इम्पैक्ट करती हैं। ओजोन लेयर आपकी ओ थ्री होती है, ओजोन लेयर इम्पैक्ट होगी तो उसमें होल बढ़ेगा, हम जानते हैं होल बढ़ेगा तो उससे कौन सी रेज एंटर करेंगी, यूवी रेडिएशन को प्रोटेक्ट करता है ओजोन। अगर ओजोन नहीं होगा तो ये अर्थ के एटमॉस्फेयर में आएगी, अर्थ के एटमॉस्फेयर में मतलब ये आपके लैंड पर आपके यूवी रेज आएंगी और इससे क्या होगा, जो ह्यूमंस है उसकी स्किन कैंसर का भी काफी ज्यादा खतरा बना रहता है। ठीक है, यूवी होता है अल्ट्रावायलेट। चलिए ठीक है, यहां देख सकते हैं W M O world meteorological organisation, इन्होंने अप्रूव किया है एक global green house gas tracker. Next, next आ जाते हैं बैंकिंग एंड फाइनेंस पर। अभी यूनियन गवर्नमेंट ने अप्रूव किया एक digital communication system between the PSU banks and CEIB to check loan defaults. देखो अभी क्या हुआ था कि पहले जब से ये इंटरेस्ट रेट हाइक्स हुए हैं, जब से आपने यूएस में देखा है, पहले वहां पे जीरो परसेंट इंटरेस्ट था पिछले एक दो सालों में, लेकिन अब वहां पर आप देखेंगे इंटरेस्ट रेट बढ़ता जा रहा है, अब वो क्लोज टू फाइव परसेंट है। वहीं पे आप इंडिया में देखेंगे तो छह परसेंट के करीब आपका ये लोन इंटरेस्ट होता था, वो बढ़ के कहीं नौ परसेंट के करीब जा चुका है, करेक्ट। अब इससे क्या होगा, जिन लोगों ने पहले छह परसेंट पे आपका लोन लिया था, अब उनका वो बढ़कर नौ परसेंट हो गया, तो डेफिनेटली जो उनकी मंथली ईएमआई वो देते हैं इंटरेस्ट की या फिर पे करते हैं अपने लोन की, उसमें भी इजाफा हुआ है, वो ईएमआई भी बढ़ गई है। तो काफ़ी सारे हाउस होल्ड्स ऐसे हैं जो वो ईएमआई पे नहीं कर पा रहे हैं, या तो उनकी जॉब चली गई है या फिर किसी भी फैक्टर की वजह से आप देखेंगे कि वो उस ईएमआई को पे नहीं कर पाएंगे, राइट। तो उससे क्या होगा, आपका लोन डिफॉल्ट होगा, जो लोगों ने लोन ले रखा है वो वो लोन पे नहीं कर पाएंगे। तो ऐसे उस पर एक डिफॉल्ट, एक चेक रखने के लिए अभी यूनियन गवर्नमेंट ने has ended the paper based communication, अब सारा डिजिटल कम्युनिकेशन मैकेनिज्म के बेस पे होगा, सब कुछ आपका डिजिटल होगा, राइट। और यहाँ पर public sector undertaking banks and central economic intelligence bureau, इन्होंने जो लोन डिफॉल्ट्स हैं उन पे चेक रखने के लिए, उन पे मॉनिटर करने की यहाँ पे बात की गई, ठीक है। इस मैकेनिज्म के अंडर आप देखेंगे सीईआईबी ये एक रिपोर्ट डिजिटली प्रोवाइड करेगी टू द पीएसयू जो कि पब्लिक सेक्टर यूनियन बैंक्स हैं, for a loan of amount 50 crore rupees और हायर, जो कि प्री अप्रूव हो जाता है within 15 days of request. और आने वाले टाइम में जो लोन भी प्रोवाइड किए जाएंगे किसी को, तो वो भी ऐसे लोन प्रोवाइड किए जाएंगे ताकि पूरे आपका चेक करके, ठीक है, क्योंकि अब सब कुछ डिजिटल हो गया है, तो आप इजीली किसी भी व्यक्ति का जो लोन लेना चाहते हैं आप उसकी हिस्ट्री निकला सकते हैं। जैसे सिविल स्कोर हो गया, आपका सिविल स्कोर क्या सिग्निफाई करता है? सिविल स्कोर ये सिग्निफाई करता है कि अगर आपने पास्ट में कोई लोन लिया है तो उस लोन को क्या आपने टाइमली पे किया है, कितना लोन आपने लिया है। जैसे मान लो क्रेडिट कार्ड की हिस्ट्री होती है, क्रेडिट कार्ड मान लो आपके दो लाख रुपए तक का आपकी लिमिट का है, तो इवन ये बोला जाता है कि अगर आप इसका थर्टी परसेंट कितना हो गया, साठ हज़ार से ज़्यादा अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो वो कहीं ना कहीं आपके सिविल स्कोर पे इम्पैक्ट डालेगा, बिकॉज आप एक थोड़े रिस्की वो हो जाते हैं बोरोवर। और अगर आप पेमेंट टाइम पे नहीं करेंगे, आप कभी अपने जो ड्यू होते हैं, मिनिमम अमाउंट का ड्यू होता है, वो भी पे नहीं करेंगे, वो भी आपका सिविल स्कोर पे इम्पैक्ट करेगा। और अगर आपका जितना सिविल, सिविल स्कोर जितना ज़्यादा अच्छा होगा, आपको उतना ही कम इंटरेस्ट रेट मिलेगा अगर आप फ्यूचर में लोन लेने की कोशिश करते हैं। करेक्ट। चलिए, और एक और चीज़ इसकी अगर हम बात करें, यहाँ पर क्या होगा, जो ये नया सिस्टम लाया गया, ये this will require banks to submit their request to CEIB through dedicated emails in a specific format, ताकि एक प्रॉपर रिकॉर्ड मेंटेन किया जा सके बैंक्स के द्वारा भी। करेक्ट। चलिए नेक्स्ट आ जाते हैं पेटीएम। पेटीएम ने अभी एक यूपीआई एसडीके लॉन्च किया है, software development kit to enable customers pay directly within the merchant application. इससे क्या होगा कि आप डायरेक्टली मर्चेंट एप्लीकेशन से ही पे कर पाएंगे। एंड ये पेटीएम के द्वारा लॉन्च किया गया है। 197 कम्युनिकेशन इनकी पेरेंट कंपनी है। करेक्ट। इन्होंने लॉन्च किया UPI SDK, allowing the customers of online merchants to make UPI payments directly and in line from the merchants mobile application by entering their UPI PIN and without getting directed to the checkout, right? तो वो वहीं से डायरेक्टली पेमेंट कर पाएंगे, उनको ज़रूरी नहीं है पेटीएम एप्लीकेशन पे आना, वो थ्रू वहीं के वहीं आपकी पेमेंट कर पाएंगे थ्रू यूपीआई, अपना यूपीआई पिन डालकर। करेक्ट। तो ये पेटीएम के द्वारा फैसिलिटी लॉन्च की है। नेक्स्ट पे आ जाते हैं एचडीएफसी बैंक, इन्होंने पार्टनर किया मणिपाल ग्लोबल एकेडमी के साथ of BFSI to launch future bankers 2.0। ये फ्यूचर बैंकर्स 2.0 ये क्या है? ये बेसिकली एक प्रोग्राम लॉन्च किया गया है एचडीएफसी बैंक ने मणिपाल ग्लोबल एकेडमी के साथ मिलके, ताकि उन यंग ग्रेजुएट्स को जो अभी कॉलेज से पास आउट हो रहे हैं उनको बैंकिंग प्रोफेशनल बनाने के लिए विद इन वन ईयर उनको पूरी फाइनेंस की, उनको बैंकिंग की पूरी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराने के लिए विद इन वन ईयर ये फ्यूचर बैंकर्स 2.0 ये लॉन्च किया गया। ठीक है, ये एक one year professional diploma course रहेगा और इनका एम क्या रहेगा कि फ्यूचर रेडी टैलेंट प्रोवाइड करा सकें, फ्यूचर रेडी बैंकिंग प्रोफेशनल्स बना सके हम विद इन वन ईयर। किस बैंक के द्वारा? HDFC bank and Manipal global academy के द्वारा मिलकर इसको लॉन्च किया गया है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट है सीनियर मोस्ट जज लोएनिस सरमास, इनको अपॉइंट किया गया है केयर टेकर पीएम ऑफ ग्रीस। जैसे इंटर्म नहीं बोल देते हम, इंटर्म चेयरपर्सन बने हैं, इंटर्म मैनेजिंग डायरेक्टर बने हैं, तो ऐसे ही ये केयर टेकर होते हैं पीएम ऑफ ग्रीस, मतलब इंटर्म प्राइम मिनिस्टर बने हैं ग्रीस के कौन? लोएनिस सरमास। ठीक है, याद रखेंगे इनको।
नेक्स्ट आ जाता है रियलमी। रियलमी एक आपका स्मार्टफोन्स का ब्रांड है। रियलमी ने अभी किस एक्टर को अपना ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया है, वो है शाहरुख खान को। ठीक, शाहरुख खान की अगर हम बात करें तो ये और भी ब्रांड्स को एंडोर्स करते हैं, जैसे आपका Hyundai, Pepsi, Whirlpool, Denver, Airtel, Hotstar, Nokia, Tag Heuer, इन सब ब्रांड्स को भी यहाँ पर ये प्रमोट करते हैं। इवन बायजूस को भी ये काफी प्रमोट करते हैं। करेक्ट। नेक्स्ट, नेक्स्ट और एक चीज और, जो रियलमी का जो अभी नया स्मार्टफोन लॉन्च होने वाला है, इनकी series Realme 11 pro series 5G, specially इनके लिए इनको यहाँ पे अभी ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया गया है। नेक्स्ट आ जाते हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी पर। अभी हमारे सर्बानंद सोनोवाल जी जो कि minister of Ayush, ministry of Ayush में यूनियन मिनिस्टर हैं, इन्होंने यहाँ पर इनॉग्रेट किया PCIM and H e office and online portal को। अब ये PCMIH क्या है? ये है आपका pharmacopoeia commission for Indian medical medicine and homeopathy, ये गाजियाबाद में है और इन्होंने यहाँ पर e office portal and of PCIM and H and एक ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया गया है, pharmacopoeia commission for Indian medicine and homeopathy, correct. और ये किसके द्वारा? मिनिस्टर ऑफ आयुष सर्बानंद सोनोवाल जी के द्वारा लॉन्च किया गया, करेक्ट। चलिए डायरेक्टली इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट आ जाता है खेबर, काफी इंपॉर्टेंट। खेबर क्या है? ये एक ब्लास्टिक मिसाइल है, ये एक surface to surface ballistic missile है। मीडियम रेंज की आपकी ब्लास्टिक मिसाइल रहेगी, इसकी रेंज ऑलमोस्ट 1500 किलोमीटर, 2000 किलोमीटर तक की इसकी रेंज रहेगी एंड ये 1500 केजी तक का पेलोड कैरी कर सकती है ये ब्लास्टिक मिसाइल, करेक्ट। ये है खेबर। तो surface to surface medium range 2000 kilometre तक की रेंज रहेगी, 1500 किलोमीटर केजी तक का ये पेलोड कैरी कर सकती है। एंड इसको डेवलप किसके द्वारा किया गया है? AIO, एरोस्पेस इंडस्ट्रीज ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इसको डेवलप किया गया है under the ministry of defence of Iran, ठीक है। तो ये किस कंट्री की है? ईरान की ये मिसाइल रहेगी, करेक्ट। ये है आपकी खेबर। नेक्स्ट पे आते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है Kheibar missile, Kheibar ballistic missile and ये आपकी किस कंट्री की है? ईरान की। मूविंग ऑन एनवायरनमेंट पर, एनवायरनमेंट की बात करें तो एक नई स्पीशीज ऑफ गीको अभी रिसेंटली डिस्कवर की गई, आप ये देख सकते हैं। ये डिस्कवर की गई by a team of researchers जो कि लेड की गई वी दीपक के द्वारा। ये एक हर्पेटोलॉजिस्ट हैं and scientist of the university of Wolverhampton of UK. इन्होंने एक नई स्पीशीज डिस्कवर की of rock dwelling large bodied gecko और इसका नाम रखा गया Hemidactylus pacamelalensis. I repeat, Hemidactylus pacamelalensis, ये नया नाम रखा गया of this new species of gecko. ये कहाँ डिस्कवर की गई? पक्का मलाई हिल्स में, in the तमिलनाडु ये डिस्कवर की गई है। करेक्ट। चलिए नेक्स्ट पे आ जाते हैं फिर international day of missing children, ये कब ऑब्जर्व किया जाता है? International day of missing children आपका 25 मई को हम ऑब्जर्व करते हैं हर साल, and it is basically observe to create awareness about the kidnappings of the children, और जो मिसिंग चिल्ड्रन है उनके लिए एक अवेयरनेस क्रिएट कराने की यहाँ पे बात की गई। और ये कब ऑब्जर्व किया जाता है? 25 मई को। पहली बार कब ऑब्जर्व किया गया था? 2001 में। Correct. And this day is widely referred to with the forget me not flower as its emblem. Moving on, World Thyroid Day. World Thyroid Day कब ऑब्जर्व किया जाता है? ये डे भी हम 25 मई को ऑब्जर्व करते हैं, World Thyroid Day, and it is observe to create awareness about the importance of thyroid gland. ये एक स्मॉल बटरफ्लाई शेप्ड ग्लैंड होता है in front of your neck, and इसकी जो थायराइड डिजीज होती है उसकी अवेयरनेस क्रिएट कराने की यहाँ पे बात की जाती है। करेक्ट। अगर वर्ल्ड थायराइड डे की बात करें तो ये डे कब ऑब्जर्व किया गया था या फिर इसको फाउंड कब किया गया था? यूरोपियन थायराइड एसोसिएशन के द्वारा 2008 में इस डे को फाउंड किया गया था। Correct. Blue and blue paisley print ribbon, इसको एक अवेयरनेस रिबन रहता है ये आपकी थायराइड डिजीज का। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं वर्ल्ड थायराइड डे 25 मई को। नेक्स्ट आ जाता है फिर ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन, इन्होंने डिक्लेयर किया पीके बनर्जी की बर्थ एनिवर्सरी को as the AIFF grass roots day. देखो पीके बनर्जी कौन है? प्रदीप कुमार बनर्जी, ये काफी फेमस फुटबॉल प्लेयर है, इंडियन फुटबॉल प्लेयर, एंड इनकी, इनको ऑनर करने के लिए, इनकी लेगेसी को मेंटेन करने के लिए, इनको रिमेंबर करने के लिए फ्यूचर में आपका हर साल 23 जून से अब AIFF grass root day observe किया जाएगा। आई रिपीट, और ये फर्स्ट है, ये पहली बार आज ऑब्जर्व किया गया है, पहली बार इस साल 2023 में ऑब्जर्व किया जाएगा 23 जून को AIFF grass roots day. किसकी मेमोरी में? इंडियन फुटबॉलर प्रदीप कुमार बनर्जी की मेमोरी में, याद रखेंगे। मूविंग ऑन, स्टेट न्यूज पे आ जाते हैं अब। अभी सिंगापुर इन्वेस्टमेंट कॉन्क्लेव हुई और यहां पर तमिलनाडु गवर्नमेंट ने in this Singapore investment conclave 6 MOU sign किए हैं सिंगापुर इंस्टीट्यूशंस के साथ। ठीक है, याद रखेंगे, ये आपके रिसर्च एंड डेवलपमेंट में होगा। ठीक है, फिर यहाँ पर एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने की बात की गई, इंपोर्ट्स को बढ़ाने की बात की गई, टेक्नोलॉजी पे वर्क किया जाएगा, आपका ग्रीन एनर्जी को कैसे प्रमोट किया जाए और उस पर रिसर्च करने की यहाँ पे बात की गई है। ठीक है, तो याद रखेंगे सिंगापुर इन्वेस्टमेंट कॉन्क्लेव के दौरान तमिलनाडु ने कितने एमओयू साइन किए सिंगापुर के साथ? तो 6 एमओयू यहाँ पे साइन किए हैं सिंगापुर के साथ। ठीक है, इवन आप यहाँ पे देखेंगे इलेक्ट्रिक एनर्जी आने वाले टाइम में ज़्यादा डोमिनेंट रहेगी इन ट्रांसपोर्ट सेक्टर, तो इलेक्ट्रिक व्हीकल के पार्ट्स को भी डेवलप करने की यहाँ पे बात की गई है।
नेक्स्ट पे आ जाते हैं फिर, अभी रिसेंटली किनको अपॉइंट किया गया है acting chief justice of Madras high court, वो है जस्टिस एस विद्यानाथन। इनको अपॉइंट किया गया है अभी नया acting chief justice of Madras high court. काफी इंपॉर्टेंट, द्रौपदी मुर्मू मैम के द्वारा जो कि प्रेसिडेंट है इंडिया की, उनके द्वारा इनकी अपॉइंटमेंट की गई अंडर द आर्टिकल 223। इंपॉर्टेंट है, मार्क करेंगे इनको। ठीक, ये सक्सीड किनको करेंगे? ये acting chief justice T Raja ji को ये रिप्लेस करेंगे। कौन? जस्टिस एस विद्यानाथन। चलिए तो दोस्तों ये तो हो गए हमारे आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। अब आ जाते हैं क्विक रिवीजन पे। मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन ने लॉन्च किया उड़ान 5.1 designed for helicopter routes. CBDT इन्होंने एक्सटेंड कर दी due date for the re registration and approval by charitable regional trust till 30 September. Highlights of PM Narendra Modi visit to Japan, Papua New Guinea and Australia 19 से 24 मई के बीच में। देन इंडिया का एआई सुपर कंप्यूटर ऐरावत, इसकी रैंक रहेगी 75 in the 61st edition of the top 500 global super computing list में। Making cities climate ready is crucial for solving climate crisis, ये वर्ल्ड बैंक के द्वारा डाटा रिलीज किया गया। डब्ल्यूएमओ ने अप्रूव किया for a global green house gas tracker. Union government ने अप्रूव किया digital communication system between PSU banks and CEIB to check loan defaults. Paytm ने लॉन्च किया यूपीआई एसडीके को to enable customers pay directly within the merchant application. HDFC bank ने पार्टनर किया मणिपाल ग्लोबल अकेडमी के साथ of BFSI for future banks two point और फ्यूचर बैंकर्स 2.0। देन आ जाते हैं सीनियर जज लॉयनिस सरमास, इनको अपॉइंट किया गया है caretaker PM of Greece. Realme ने अपॉइंट किया शाहरुख खान को as the new brand ambassador. Union AYUSH minister Sarbananda Sonowal ने इनॉग्रेट किया पीसीआईएमएनएच का e office and online portal. Iran ने सक्सेसफुली टेस्ट लॉन्च किया खेबर, ये एक ब्लास्टिंग मिसाइल है, surface to surface blasting missile रहेगी, करेक्ट, किसकी? ईरान कंट्री की। देन हेमीडेक्टिलस पैकामेलेनेसिस, ये एक नई गीको की स्पीशीज है जो डिस्कवर की गई पक्कामलाई हिल्स में of Tamil Nadu. International missing children's day की बात करें तो 25 मई को, और वर्ल्ड थायराइड डे भी आपका 25 मई को ऑब्जर्व किया जाता है। एआईएफएफ ने डिक्लेयर किया पीके बनर्जी की बर्थ एनिवर्सरी को as the AIFF grass roots day. Singapore investment conclave की बात करें तो तमिलनाडु गवर्नमेंट ने साइन किए 6 MOUs with Singapore institutions. Justice S Vaidyanathan ने अपॉइंट किया, Justice S Vaidyanathan appointed acting chief justice of Madras high court. ठीक है, इनको अपॉइंट किया गया as the acting chief justice of Madras high court. तो दोस्तों ये तो थे हमारे आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। अब आ जाते हैं क्विक रिवीजन पार्ट पर। पुडुचेरी एंड एलएनटी इंजीनियरिंग के बीच में एक एमओयू साइन हुआ ताकि जो टूरिस्ट स्पॉट्स हैं इन देयर एरिया उनको डेवलप किया जा सके अंडर एसडी 2.0।
देन अभी बात करें पेटीएम पेमेंट्स बैंक लिमिटेड की, तो इनको आरबीआई का अप्रूवल मिला to reappoint Vijay Shekhar Sharma as their part time chairman for 1 year, और ये इनका थर्ड टर्म रहेगा इस पोजीशन पे। नेक्स्ट आ जाते हैं किनको अभी ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया गया है त्रिपुरा टूरिज्म का, वो है सौरव गांगुली। ये थर्टी फिफ्थ प्रेसिडेंट थे बीसीसीआई के। Next Georgi Gospodinov and Angela Rodel, इनको अभी इंटरनेशनल बुकर प्राइज से सम्मानित किया गया फॉर टाइम शेल्टर। अब देखो इंटरनेशनल बुकर प्राइज ये आपका यूके एंड आयरलैंड में दिया जाता है सिर्फ, करेक्ट। नेक्स्ट थिंग, मतलब इनके सिटीजन्स को दिया जाता है। नेक्स्ट थिंग, टाइम शेल्टर, ये जो नॉवल है ये आपकी बुल्गेरियन में लिखी गई थी, किसके द्वारा? जॉर्जियो जोस्पनिदोव के द्वारा, लेकिन इसको ट्रांसलेट किया गया into English by Angela Rodel. तो ये ट्रांसलेटर हैं, ये राइटर रहेंगे इसके, और इन दोनों को अभी इंटरनेशनल बुकर प्राइज से सम्मानित करा गया फॉर टाइम शेल्टर। नेक्स्ट आ जाता है अभी सराथी, ये एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है जो पीओएस टर्मिनल्स के लिए लॉन्च किया गया। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पर आप अपने क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड को टैप ऑन फैसिलिटी के साथ, स्वाइप फैसिलिटी के साथ, क्यूआर कोड के साथ पेमेंट यहाँ पर आप कर सकते हैं डायरेक्टली, और ये एक्सिस बैंक के द्वारा लॉन्च किया गया है आपका सराथी। नेक्स्ट आ जाता है एसबीआई जनरल इंश्योरेंस, इनके द्वारा भी एक शॉर्टी बॉन्ड बीमा लॉन्च किया गया है स्पेसिफिकली फॉर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स। याद रखेंगे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स के लिए शॉर्टी बॉन्ड बीमा लॉन्च किया गया किसके द्वारा? एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के द्वारा। नेक्स्ट, लद्दाख की एक एनुअल ग्रेट प्रेयर फेस्टिवल हुआ। इस ग्रेट प्रेयर फेस्टिवल को क्या बोला जाता है? मोनलम शेनमो। ये या फिर ऐसे पूछ लेंगे मोनलम शेनमो क्या है? ये आपका एक ग्रेट प्रेयर फेस्टिवल है। कहाँ पे ऑब्जर्व किया गया? लद्दाख में 11 से 16 मई के बीच में। नेक्स्ट, तो दोस्तों ये तो हो गए हमारे आज के रिवीजन करंट अफेयर्स। अब आ जाते हैं आपके होमवर्क सेक्शन पे। नवेगांव नागजीरा टाइगर रिजर्व ये कहां पर लोकेटेड है? दूसरा, which state has recently commenced the removal of the dotted lands in the state from prohibited list? तीसरा, which country set to manufacture the generic variant of a long acting cabotegravir cabotegravir drug जो कि यूज किया जाता है एचआईवी प्रिवेंशन के लिए, तो कौन सी कंट्री इसको अभी डेवलप करेगी? तो ये तीन आपके होमवर्क क्वेश्चंस रहेंगे फ्रेंड। आई होप आपको सेशन पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट करके ज़रूर बताएं आपके क्या व्यूज़ रहेंगे। अगर सेशन पसंद आ रहा है तो ये दोनों चीज़ ज़रूर करना, इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगी ताकि मैं आपके लिए और बेटर कंटेंट प्रोवाइड कर सकूं on daily basis. So that's all for the day friends, thank you and have a nice day.
Friends ये हमारी वीडियो थी, आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप टेलीग्राम चैनल पे जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या तो पेमेंट में या हमारे कोर्सेज के साथ, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं at the number seven six double seven triple three eight six two, या फिर आप हमारी मेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं एंड I will make sure कि आपकी जो प्रॉब्लम है उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व किया जाए। इसी के साथ साथ आप हमारे इंस्टाग्राम हैंडल affairscloud underscore official को फॉलो कर सकते हैं।
कोड और याद रखना वो है VIKAS10। अगर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप VIKAS10 का कोड यूज कर सकते हैं। आपको क्रैक 10 के अलावा 10% का डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा। और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 9677333862, या फिर आप मेल कर सकते हैं support@affairscloud.com पे। एंड आई मेक श्योर हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा।
That's all for the day, friends. I hope you enjoyed the session, and you can follow us on the YouTube channel as well as apart from YouTube channel, you can go and follow us at AffairsCloud Telegram channel. And if you have any queries related to the content or the of courses offered to you or the payment which you did on the application, you can contact us on the number provided, that is 7677333862. Apart from this, friends, you can follow us on the Facebook as well as on Instagram handle, that is affairscloud underscore official.
In the end, friends, if you use a code that is VIKAS10, you will be getting an additional extra 10% discount by using this code VIKAS10. Also, if you have any problem regarding the course purchase, any problem regarding to our application, you can contact us on the mobile number, that is 9677333862. And if you want to mail us, you can also mail us on support@affairscloud.com. And I assure you that our representative from us will be contacting you soon and resolving your issue.